नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने चैनल में। दोस्तों 21 जून को साल 2020 का प्रथम सूर्य ग्रहण लगने जा रहा है, जो आषाढ़ महीने की अमावस्या को रहेगा। इस ग्रहण के दौरान बहुत सारी घटनाएं होंगे, छह ग्रह भी वक्री होंगे। वहीं ये भयंकर सूर्य ग्रहण रहने वाला है क्योंकि ये काफ़ी लंबा ग्रहण होगा। आपको बताना चाहेंगे कि 21 जून को पड़ने वाला सूर्य ग्रहण सभी राशियों पर अलग-अलग प्रभाव डालने वाला है, परंतु सभी राशियों में से चार राशियां ऐसी हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा भाग्यशाली हैं, उनको करोड़ों का धन मिलने वाला है, वे मालामाल होने वाली हैं। मित्रों, इस चंद्र ग्रहण के प्रभाव से देश में भी काफ़ी ज़्यादा प्रभाव पड़ेगा। कई प्रकार के अशुभ प्रभाव जैसे तूफान, भूकंप जैसी प्राकृतिक आपदाएं भी हो सकते हैं। मित्रों, 21 जून को पड़ने वाला सूर्य ग्रहण, इसका सही समय सूतक काल और इसके द्वारा कौन-कौन सी राशियां भाग्यशाली रहेंगी और किस प्रकार का प्रभाव सभी राशियों पर पड़ेगा, इनके बारे में हम बताएंगे आपको सारी जानकारी। इसके साथ ही ये भारत के कौन से हिस्से में दिखाई देगा और ये विश्व के किस-किस देशों में भी दिखाई देगा, ग्रहण काल का सूतक समय और ग्रहण काल में बरती जाने वाली उन महत्वपूर्ण सावधानियों के बारे में आपको बताएंगे। इसके साथ ही उन शुभ कार्यों के बारे में भी बताएंगे जो कि ग्रहण काल के दौरान आपको करना चाहिए और अगर आप ऐसा करते हैं तो आपको निश्चित तौर पर इसका शुभ परिणाम मिलेगा और आप अपने जीवन में चल रही किसी भी प्रकार की कोई समस्याएं हैं तो उनसे छुटकारा पा सकते हैं। तो मित्रों, 21 जून को लगने वाला साल 2020 का पहला सूर्य ग्रहण है जो कि आषाढ़ महीने के अमावस्या को रहेगा। आप वीडियो को अंत तक देखिएगा, आपसे विनती है। उससे पहले वीडियो को अगर लाइक कर दें और अगर हो सके तो वीडियो को शेयर भी अवश्य कर दें। मित्रों, यह सूर्य ग्रहण भारत में भी दिखाई देगा, इसके लिए इसका प्रभाव प्रभाव देखना मिलेगा। मित्रों, आपको बताना चाहेंगे कि ज्योतिष शास्त्र के अनुसार इस चंद्रग्रहण का और ये सूर्य ग्रहण का दोनों का दोनों सूतक मान्य होगा। इस सूर्य ग्रहण का अशुभ असर चार राशियों पर देखा जा सकता है, वहीं शुभ राशियां चार रहेंगी। आपको बताना चाहेंगे कि 21 जून को पड़ने वाला सूर्य ग्रहण साल 2020 का असर भारत सहित नेपाल, पाकिस्तान, सऊदी अरब और यूएई ऐसे देशों में भी देखा जा सकता है। अब बात करें सूतक काल का, तो ग्रहण काल का सुबह साढ़े दस बजे से दोपहर दो बजकर चार मिनट तक रहेगा, यानी कि यह सुबह के दस बजकर इकतीस मिनट से प्रारंभ होगा जो दोपहर के दो बजकर चार मिनट तक रहेगा, जिसका सूतक काल 20 जून को रात से ही दस बजकर बीस मिनट से प्रारंभ होगा। सूतक काल में बालक, वृद्ध एवं रोगी को छोड़कर अन्य किसी को भी भोजन नहीं करना चाहिए। इस दौरान खाद्य पदार्थों में तुलसी दल या रखनी चाहिए। तो सूतक काल के दौरान आप किसी भी प्रकार का चाकू, छुरी, सब्जी या फल आदि काटना भी निषेध माना जाता है। ग्रहण काल में सोना और भोजन नहीं करना चाहिए। मित्रों, ग्रहण काल में काफ़ी महत्वपूर्ण सावधानियां बरती जानी चाहिए जब खास तौर पर कोई भी ग्रहण का सूतक काल लगता है। तो मित्रों, साल 2020 में पहला सूर्य ग्रहण लग रहा है और इस सूर्य ग्रहण का आपका सूतक काल भी लगेगा, जिसका असर सभी राशियों पर देखा जा सकता है। मित्रों, आप ग्रहण काल के समय जरूरतमंद लोगों को दान करना भी शुभ माना जाता है। सूतक काल में कोई भी शुभ काम नहीं किया जाता है और ग्रंथों के अनुसार सूतक काल में पूजा पाठ और देवी देवताओं की मूर्ति को भी छूना मनाही होता है। इस दौरान कोई भी शुभ कार्य अच्छा करना नहीं होता है। सूर्य ग्रहण के समय आप असुर असर से बचने के लिए आपको अपने जीवन में महामृत्युंजय मंत्र का जाप करना चाहिए या आप सुन भी सकते हैं। इसके अलावा जरूरतमंद लोगों को अनाज का दान करें। ग्रहण से पहले तोड़कर रखा हुआ तुलसी पत्र ग्रहण काल के दौरान खाने से अशुभ असर नहीं होता है। मित्रों, साल 2020 में लगने वाला यह सूर्य ग्रहण आपके जीवन में काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट भी डालने वाला है और यह आपके जीवन में पैसों से जुड़े, धन से जुड़े सभी प्रकार की समस्याओं से आपको छुटकारा दिलाने वाला है। परंतु यह सूर्य ग्रहण हमारे देश के लिए काफ़ी अच्छा नहीं है। यह सूर्य ग्रहण कई प्रकार के अशुभ प्रभाव को भी इकट्ठा कर रहा है, वहीं कई प्रकार के मुसीबतों को भी हमारे देश में ला रहा है। तो चलिए हम जान लेते हैं एक एक करके उन सभी राशियों का हाल जो कि यह भाग्यशाली राशियां हैं तथा वो कौन सी राशियां हैं जो कि सूर्य ग्रहण के दौरान इनको सावधानी बरतनी चाहिए। तो मित्रों, सूर्य ग्रहण मेष राशि वाले जातकों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। मेष राशि वाले जातकों को यह सूर्य ग्रहण का काफ़ी शुभ परिणाम प्राप्त होगा और सूर्य ग्रहण आपके धन के आय को बढ़ा सकता है। सूर्य ग्रहण के प्रभाव से आय के नए अवसर मिलेंगे और किसी जॉब के लिए किए गए प्रयास मेष राशि वाले जातकों को सफलता दिला सकते हैं। मेष राशि वाले जातकों के सामाजिक स्थिति मजबूत होंगे, लोगों में लोकप्रियता बढ़ेंगी, आपके प्रति आपको उल्लास की प्राप्ति होंगे। मित्रों, अगला जो शुभ राशि है वे हैं कुंभ राशि। जी हाँ मित्रों, कुंभ राशि वाले जातकों को बताना चाहेंगे कि अगर आप निवेश करने की सोच रहे हैं तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा सफलता मिल सकती है। आपको धन दौलत की प्राप्ति होंगे। आप कई प्रकार के शुभ कार्यों को करने का कोशिश कर सकते हैं। आपकी कोशिशें रंग ला सकेंगे। आपको अपने कार्यक्षेत्र में, कार्यस्थल में नई जिम्मेदारियां मिल सकती हैं। आपकी प्रशंसा होंगी। आप अपने पुराने मित्रों से फिर से जुड़ाव कर सकते हैं। आप अपने आप को स्थापित करने में सफल रहेंगे और यह वृषभ राशि वाले जातकों को बैंक से लोन मिल सकता है और आप अपने स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखने की कोशिश करें।
अचानक से आय के नए स्रोत सामने आ सकते हैं। जमीन जायदाद के मामलों में फैसला आपके पक्ष में होगा। आपकी आर्थिक स्थितियां मजबूत रहेंगे। राजनीतिक से जुड़े लोगों का पराक्रम बढ़ेगा। मित्रों, अगली जो राशि है वे हैं मिथुन राशि। मिथुन राशि वाले जातकों के खर्चों में थोड़ी सी कमी हो सकती है और पैसों की जरूरत तो पड़ सकती है, परंतु आपको अचानक से कहीं धन का लाभ हो सकता है जो कि आपकी आर्थिक स्थितियों को सुधारने में आपकी मदद कर सकता है। आप अपने जीवन में काफ़ी ज़्यादा सफलता को प्राप्त कर सकते हैं। मित्रों, मिथुन राशि वाले जातकों के प्रेम संबंधों में काफ़ी मधुरता बनेंगी। कार्यस्थल पर चल रहे वाद विवाद दूर होंगे और आपके लिए यह सूर्य ग्रहण का प्रभाव आपके लिए शुभ साबित होगा। आपका आने वाला समय आपके लिए नए अवसरों को लेकर आ रहा है। आपको अपने स्वास्थ्य को लेकर थोड़ा सा सचेत रहने होंगे और कमर के ऊपर स्वास्थ्य से संबंधित समस्याएं हो सकती हैं। पिता का स्नेह आपको प्राप्त होगा। कुल मिलाकर आपका लिए यह समय शुभ परिणामदायक होगा। अगली जो राशि है वे है राशि आपका मीन राशि। जी हाँ मित्रों, मीन राशि वाले जातकों को इस सूर्य ग्रहण के दौरान सावधान रहने की जरूरत रहेंगे। मीन राशि वाले जातकों को धन की हानि हो सकती है। सोच विचार कर ही पैसा लगाएं और किसी खास से मनमुटाव हो सकता है। आपके रिश्ते टूट सकते हैं। परिवार के लोगों पर भी ध्यान आपका बढ़ सकता है। परिवार की जिम्मेदारियों को समझने का प्रयास करें। सूर्य ग्रहण का प्रभाव आपके वित्तीय स्थितियों पर रहेगा, जो कि आपके आर्थिक स्थितियों को सुधारने में सहायता करेगा। आपको किसी भी प्रकार के बदलाव या किसी भी प्रकार के दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। मित्रों, इस समय आपको धैर्य और सावधानी से काम लेकर अपने वाणी पर नियंत्रण रखने होंगे। अगली जो राशि है वे है राशि आपका मिथुन राशि के बाद आपको बता दें कि यह राशि कुंभ कन्या है। कन्या राशि वाले जातकों का प्रभाव यह सूर्य ग्रहण काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। कन्या राशि पर संतान संवाद और पराक्रम पर पड़ेगा। संतान पर विशेष ध्यान देने की जरूरत रहेंगे। आपके वरिष्ठ अधिकारी या जिन लोगों से प्रोफेशनल संबंध हैं उनके साथ संवाद बनाए रखने की जरूरत रहेंगे। आपके लिए यह ग्रहण का प्रभाव आपका शुभ पड़ेगा। आपको अनेक प्रकार की सुख सुविधाएं और अनेक प्रकार की पूजा पाठ में आपका ध्यान लगने वाला है। मित्रों, कन्या राशि वाले जातकों को अनेक प्रकार की सुख सुविधाओं के साथ साथ अपने ऐश्वर्य में, अपने धन दौलत में, अपने ऐश्वर्य और अपने समाज में अपनी एक अलग छवि, अलग पहचान बनाने के मौके भी प्राप्त होंगे। मित्रों, साल 2020 में लगने वाला यह सूर्य ग्रहण आपके लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण रहेगा। अगली जो राशि की बात करें तो अगली राशि है तुला राशि। जी हाँ मित्रों, तुला राशि वाले जातकों के लिए यह चंद्र ग्रहण और यह सूर्य ग्रहण काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण रहने वाला है। तुला राशि वाले जातकों को धन दौलत में बढ़ोतरी करवाएगा और आपको धन के आय को बढ़ाने में मदद कर सकता है। सूर्य ग्रहण के प्रभाव से आय के नए अवसर प्राप्त होंगे। बिना किसी जॉब के आप धन कमा सकते हैं, आपको लाभ मिल सकते हैं और किसी जॉब के लिए आपके द्वारा किए जा रहे प्रयास आपको सफलता दिलाने में आपकी सहायता करेगा।
आपके सामाजिक स्थिति समाज में मजबूती करेगा, लोगों में लोकप्रियता बढ़ेंगे और निवेश सोच समझ कर करने की ज़रूरत रहेंगे। पैसों की अचानक ज़रूरत पड़ सकती हैं। आपको स्वास्थ्य पर भी ध्यान देने की ज़रूरत रहेंगे और किसी भी प्रकार की यात्रा करनी हो तो आप पूरी तरह से सावधानी बरतें। बैंक से लोन आदि की सोच रहे हैं तो आपको अवश्य मिलेंगे। सोच समझ कर निवेश करना, सोच समझ कर कार्य करना आपके लिए आवश्यक होगा। मित्रों, तुला राशि वाले जातकों के लिए यह चंद्र ग्रहण और यह सूर्य ग्रहण दोनों का दोनों काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगा। जुलाई के महीने में भी लगने वाला आपका चंद्र ग्रहण काफ़ी महत्वपूर्ण है। आप अपने जीवन में काफ़ी ज़्यादा सफलता को प्राप्त कर सकते हैं और कई प्रकार के सुख सानिध्य की प्राप्ति भी कर सकते हैं। मित्रों, यह सूर्य ग्रहण आपको आपके जीवन में कई प्रकार के सुख सानिध्य और ऐश्वर्य की प्राप्ति करवाने में आपके सहायता करेगा। सूर्य ग्रहण का प्रभाव आपके दैनिक दिनचर्या पर देखा जा सकता है। आपको अपने समाज में अपनी एक अलग छवि, अलग पहचान बनाने के मौके दे सकता है और छह ग्रह वक्री होने का सही समय आपको अनेक प्रकार की सुख सुविधाओं की प्राप्ति करवाने में आपके सहायता भी कर सकता है। मित्रों, अगर आपको भी अपनी राशि का हाल जानना है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। आपको हम हमारे द्वारा उन सभी राशियों का बताएंगे जो कि आपके दैनिक दिनचर्या में सहायता कर सकता है। मित्रों, अगर आपको आपके शहर का जानना है कि आपके शहर में कब चंद्रग्रहण या सूर्य ग्रहण लग रहा है तो आप कमेंट बॉक्स में अपने शहर का नाम अवश्य लिखें। आपका दिन शुभ हो।